हेलो दोस्तों, और बढ़िया सब, स्वागत है आप सबका हमारे और आपके प्यारे से चैनल Cooking Mukhiya पर। सिर्फ पाँच मिनट में बनाएँ चटपटी, मज़ेदार और करारी चाट पापड़ी, कम सामान में और बनाना तो बहुत ही आसान है। तो चलिए रेसिपी को शुरू करते हैं। तो यहाँ पे हमने एक पैन लिया है, इसमें एक तोड़ के हमने दो कश्मीरी लाल मिर्च डाली है और एक टीस्पून हमने जीरा, एक चौथाई टीस्पून हमने यहाँ पे सौंफ ली है और इसे स्लो फ्लेम पे हम इसे भून लेंगे। आप इसमें तीखी वाली लाल मिर्च ले सकते हैं, इसके बीज निकाल दें। तो मसाला हो गया, इसे प्लेट में निकाल लेंगे और इसे हम दरदरा ही पीस लेंगे। देखिए इस तरह से हमने पीस लिया है। अब इसके लिए हम चटनी बना लेते हैं। तो यहाँ पे हमने धनिया लिया है और तीन हरी मिर्च, लहसुन तीन से चार के लिया और अदरक लिया है। यहाँ पे हमने बूंदी डाली है, आप भुने हुए चने भी ले सकते हो। और इसमें थोड़ा सा काला नमक और स्वाद के अनुसार नमक सफ़ेद वाला डाला है। थोड़ा सा पानी डालकर इसे हम पीस लेंगे। तो ये हमने पीस ली है, चटनी बनके तैयार हो गई है। तो इसे हम एक कटोरी में निकाल लेंगे। ये चाट बनाना बहुत ही आसान है। ये हमने palak ली है, हमने अपने किचन गार्डन से palak काटी है। तो देखिए palak सॉफ्ट ही लें। यहाँ पे हमने दही लिया है, ये घर का दही है। तो इसमें हमने एक टीस्पून चीनी डाल दी है। इसे अच्छे से मथ लेंगे मथानी से। अगर आपको हमारी रेसिपी थोड़ी सी भी अच्छी लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर लें। तो दही हो गया है। अब यहाँ पे हमने बेसन लिया है, बेसन हमने छान कर लिए है दो चम्मच। इसमें थोड़ा सा नमक डाल देंगे और थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर इसका एक हम बैटर बना लेंगे। ये चाट बनाना बहुत ही आसान है। आलू की चाट से भी आपको टेस्टी ये चाट लगेगी और ये बनाना भी बहुत आसान है। इसे एक मिनट तक अच्छे से बेसन को फेंट लेंगे, जिससे इसमें सोडा डालने की कोई ज़रूरत नहीं होगी। तो देखिए अच्छे से हमने एक मिनट इसे फेंट लिया है और इसकी थिकनेस देख लीजिए, ऐसी रखनी है, ना इसे ज़्यादा गाढ़ा रखना है ना ज़्यादा पतला। दो पिंच हमने इसमें हल्दी डाल दी है कलर के लिए। अब इसमें palak को इस तरह से डिप करेंगे अच्छे से और एक्स्ट्रा बैटर निकाल देंगे। कढ़ाई में हमने ऑयल पहले ही गर्म करने के लिए रख दिया था, तो ऑयल को ज़्यादा गर्म ना करें। अगर ज़्यादा ऑयल गर्म करेंगे तो हमारी करारी पापड़ी नहीं बनेगी, जो चाट की पापड़ी है वो करारी नहीं बनेगी। तो इसे हमने गैस की फ्लेम स्लो कर ली है और स्लो फ्लेम पर हमने अलट पलट कर क्रिस्पी होने तक इसे सेक लिया है। देखिए इस तरह से आप एक बार इस तरह से बना के देखिए, सच में ये बहुत लाजवाब बनती है और कम समय में बन के तैयार हो जाती है। तो ये हो गई है, इसको हम निकाल लेंगे।
तो इस तरह से हमने सारा बना लिया है वो इसे हमने निकाल लिया है एक प्लेट में। तो इसे हम दोने में सर्व करेंगे, जिस तरह से हम लोग मार्केट में खाते हैं। तो देखिए इस तरह से हमने दोने में इसे निकाल लिया है और इसके लिए हमने इमली की चटनी पहले से ही बना के रखी है। तो अपने टेस्ट के अनुसार इसे असेंबल कर लें। तो यहाँ पे हमने पहले दही डाला है मीठा वाला, फिर इसमें हमने इमली की चटनी डाली है और फिर इसमें हमने हरी वाली चटनी डाली है। चटनी अपने स्वाद के अनुसार कम ज़्यादा करके डाल सकते हैं। और इसमें हमने जो मसाला भून के रखा था ना, उसको डाल दिया है। चटपटी करारी मज़ेदार पापड़ी चाट बनके तैयार हो गई है। अगर आपको वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लगा हो, लाइक से सब्सक्राइब कर लें। Thanks for watching, take care, bye.